ओम, शंती, 11 अक्टूबर 2023, बाबा की महवाक्य, मीठी बच्चे, यह पढ़ाई बहुत सस्ती और सहज है, अद का आधार गरीबी, वह साहुकारी पर नहीं, पढ़ाई पर है, इसलिए पढ़ाई पर पूरा ध्यान दो, प्रश्न, ज्यानी तो आत्मा का पहला लक्षन कौन स है, उत्तर, वह सभी के साथ अती मीठा विवहार करेंगे, किसी से दोस्ती, किसी से दुश्मनी रखना, यह ज्यानी तो आत्मा का लक्षन नहीं, बाब की श्रीमत है, बच्चे अती मीठा बनू, प्रैक्टिस करो, मैं आत्मा, इस शरीर को चला रही हूं, अब मुझे घर जाना है, गीत, तू प्यार का सागर है, उम शंती, बच्चों ने किसकी महिमा सुनी, निराकार बेहद के बाप की, वह ज्यान का सागर उंच ते उंच है, उनको ही उंच ते उंच बाप कहा जाता है, परम सिक्षक अर्थार्थ, ज्यान का सागर भी कहा जाता है, अभी तु बड़े दे बड़ा बाप है कोई साधू सन्यासी तो नहीं है यह तो बेहद का बाप निराकार परमपिता परमात्मा है तुम बच्चों की बुद्धी में है कि यह हमारा बेहद का मात्पिता पती आदी सब है फिर भी वह नशा स्थाई नहीं रहता घड़ी-घड़ी यह तो उंच ते उंच और अती मीठे ते मीठा बाप है जिसको सभी आधा कल्ब याद करते हैं लक्षमी नारायन को इतना याद नहीं करेंगे भक्सतों का भगवान एक ही निराकार है उनको ही सब याद करते हैं भल कोई लक्षमी नारायन को कोई गणेश आदी को मानने व याद करती है, जिस्मानी भक्त, जिस्मानी चीज़ को याद करती है, तो भी आत्मा इतनी हितावरता है, जो अपने बाब को जरूर याद करती है, दुख में छट आवाज निकलता है, हे परमात्मा यह जरूर समझते हैं, कि वह परमात्मा निराकार है, परन्तु उनका को जानते हो, कि वह तो अब हमारे सम्मुख आई है, वह है स्वर्ग का रच्चैता, हमको सम्मुख पढ़ा रही है, यह एक ही पढ़ाई है, वह जिस्मानी पढ़ाईयां तो भिन-भिन परकार की होती है, कोई का मन पढ़ाई में नहीं लगता है, तो छोड़ भी देते हैं, बाप को गरीब निवाज कहा जाता है, गरीब ही पढ़ते हैं, यह है बहुत सहज और सस्ती पढ़ाई, मनुश्य अपने को इन्शोर भी करते हैं, यहां भी तुम इन्शोर करते हो, कहते हो बाबा, आप हमें इस वर्ग में 21 जनमों का एवजा देना, भक्ति माग में ऐसे नहीं कहते हैं, कि हे परम पिता परमात्मा हमको 21 जनम लिए वर्षा दो, यह तुम अभी चानते हो, हम डाइरेक्ट अपने को इन्शोर करते हैं, यह तो हमेशा कहते हैं, भल देनी वाला इश्वर है, सबको इश्वर ही देते हैं, बल कोई भी साधू संत अत्वारिधी देनी वाला सबको इश्वर है, आत्मा कहेगी देनी वाला इश्वर है, दान पुन्यादी करते हैं, फिर भी उसका फल देनी वाला इश्वर ही है, उस बढ़ाई में कोई खर्चा नहीं है, बाबा ने समझाया है, गरीब का भी इतना ही इंशोर होता है, सहुकार लाख तो उनको लाख का मिलेगा, गरीब एक रुप्या करेंगे, सहुकार पांच हजार करें, तो भी एवजा दोनों को इकोल बराबर मिलना है, गरीबों के लिए बहुत सहज है, कोई फीस नहीं लगती, गरीब अत्वा सहुकार दोनों बाद से वर्सा पाने के हकदार है, सारा म मनुश्य सृस्टी जाड़ के आदी मध्य अंत को जानना है, जिसको कोई भी मनुश्य मात्र जानता नहीं है, प्रिकाल दर्शी कोई हो नहीं सकता, सब कह देते बेंत है, समझते हैं, मनुश्य सृस्टी का वीज प्रमात्मा है, यह उल्टा जाड़ है, फिर भी कह देते हम यथार्थ रीती नहीं जानते हैं वरोगर यथार्थ तो बाप ही बताएंगे जो नौलिजफुल है सारा मदार तुम बच्चों की पढ़ाई पर है अभी तुम नंबरवार पुरिशार्थ अनुसार जानते हो तुम मास्टर ज्यान सागर हो सब एक जैसे तो नहीं है कोई बड़ी नदी, कोई छोटी नदी है पढ़ते सब अपने अपने पुरिशार्थ अनुसार है तुम बच्चे जानते हो यह बेहद का बाप है उनका बनकर उनकी श्रीमत पर चलना है कोई के लिए कहा जाता है यह बिचारा परवश है माया के वश हो उल्टी मत चलाते है श्रीमत भगवानु वाच है न जिससे स्रीस्ट ते स्रीस्ट देवी देवता बनना है जब पहले निश्चे हो जाई तब फिर शिव बाबा से मिलना है बाबा समझ जाते है इनको यथार्थ निश्चे नहीं है आतमाओं का बाब एक है यह तो समझते है परंतु वह इनमें आपर वर्सा दे रहा है यह निश्चे बैठना बड़ा मुश्किल है यह जब गुद्धी में बैठे और लिख कर दे अब बाबा के पास लिखत ले आनी चाहिए समझेंगे यह तो बरुबर ठीक है इतना समय जो समझते आए इसो रोंग है इश्वर सर्फ यापी नहीं है वह तो बेहद का बाब है बरुबर भारत को कल्ब कल्ब संगम पर बेहद की बाब द्वारा वर्सा मिलता है संगम पर और इसी समय ही मिला था अब फिर मिल रहा है यह लिखाना है बरुबर बाब संगम पर ही आते हैं आकर भी की द्वारा स्वर्ग की रजनारज दे हैं जब लिख कर दे तब उस पर समझा सकेंगे तुम किसके पास आई हो क्या लेने आई हो इश्वर का रूप तो निराकार है इश्वर का रूप ना जाने कारण ब्रह्म तत्व कह देते हैं बच्चों को समझाया है वह तो बिंडी है यह बात और किसकी बुद्धी में नहीं बैठेगी कि पर्मात्मा एक बिंडी है आत्मा के लिए कहते हैं चमकता है सितारा ब्रकुटी के बीच में वह चोटी सी चीज है तो विचार करना है पार्ट धारी कौन है इतनी चोटी आत्मा में इतना अभिनाशी पार्ट नुधा हुआ है इन बातों में जब कोई दीप जाए तब उनको समझाना है तुम्हारी आत्मा कहती है हमने 84 जनम लिए है बह सारा पार्ट छोटी सी बिंदी रूप आत्मा में मर्ज है जो फिर इमर्ज होता है इस बात से मनुष्य वंडर खाएंगे यह बात तो कोई समझते नहीं 84 जनम हमारी रिपीट होते है यह बना बनाया ड्रामा है आत्मा में कैसी पार्ट नुधा हुआ है सुनकर मनुष्य वंडर खाएंगे बरुबर मैं आत्मा कहती हूँ हम आत्मा एक शरीर छोड दूसरा लेती हूँ यह हमारा पार्ट नुधा हुआ है जो ड्रामा अनुसार होता है यह बाते ही कमजोर गुद्धी वाले कभी धारन करना सके यह सिमरन करना है हम 84 जनमले पार्ट बजाता हूँ शरीर धारन करता हूँ जब यह सिमरन चलता रहे तब कहीं यह पूरा प्रिकाल दर्शी है और दूसरे को भी प्रिकाल दर्शी बनाने का पुर्शार्थ क जाए अंदों की लाटी बन नेंद से सुजाग करना है। ब्रह्मा के हाथ में शाष्टर दिखाते हैं परंतु परम, पिता, पर्मात्मा इन में आकर इन द्वारा सभी वेदों शाष्टरों का सार बताते हैं। परम, पिता, पर्मात्मा ही हैं वह आकर प्रचा, पिता, प्रह्मा द्वारा पढ़ाते हैं। इसको ग्यान का कलश कहा जाता है। ये सारा मदार धारना पर है। इन्शोर करो, ना करो, यह तुम्हारे उपर है। बाबा तो बहुत अच्छी रिपी इन्शोर करते हैं। इन्शोरेंस मैगनेट है। भक्ती मार्ग में भी तुग्यान मार्ग में भी। बाब को सब आतमाई भक्ती मार्ग में याद करती हैं कि बाबा आकर हमको दुख से चुड़ाओ। बाब वर्सा देंगे या तो शांती धाम या तो सुख धाम भेज देंगे। जिनको शांती का वर्सा मिलना है तो कल्प कल्प वही शांती का वर्सा लेंगे। तुम अब पुशार्ट कर रही हो, सुख का वर्सा लेने के लिए, इसमें पढ़ना है और फिर पढ़ाना है, जैसे बाप मेठीते मीठा है, वैसे उनकी रचना भी मेठीते मीठी है, स्वर्ग कितना मीठा है, स्वर्ग नाम तो सब मुख से लेते रहते हैं, कोई भी मरता है तो कहते हैं स्वर्ग वासी हुआ, तो जरूर नर्क में था, अब स्वर्ग में गया, जाता नहीं है, तो भी कहते हैं तुमको लिखना चाहिए, जरूर हैल में था ना, यह हैल है, फिर उनको यहां मंगाने की, हिलाने की क्यों कोशिश करते हैं, पित्र बुलाते हैं ना, आ तुम्हारा है योग बल योग रखने से तुम्हारी आत्मा पवित्र होती है आत्मा में जोहर आता है तुम्हारे में मम्मा की ज्ञान तलवार सबसे तीखी है यह कोई स्थूल कटारी वह तलवार की बात नहीं है आत्मा को समझ है कि मेरे में ज्ञान शंक ध्वनी करने की अच्छी थाकत है हम शंक ध्वनी कर सकते हैं कोई कहते हैं मैं शंक ध्वनी नहीं कर सकती हूँ बाप कहते हैं ज्ञान की शंक ध्वनी करने वाले मुझे अतिप्रिया हैं मेरा परिच्चे भी ज्ञान से देंगे न ब यह भी ज्यान दिया ना। बाप को याद करना है, इसमें मुख से कुछ बोलना नहीं है, अंदर में समझना है, बाप हमको नौलेज दे रही है। बाप कहते हैं, तुमको वापिस चलना है, मुझे याद करो, तो भी कर्म विनाश होंगे, भगवान वाच, मन, मना भव। तो जरूर वह निराकार होगा ना, साकार कैसे कहेंगे, मुझे याद करो। निराकार ही कहते हैं, हे आत्माई मुझे याद करो, मैं तुम्हारा बाप हूं। मुझे याद करेंगे, तो अन्तमती सोगर्ती हो जाएगी, तुम आत्माई इस शरीर द्वारा कहती हो, कि जीव की आत्मा अपने बाप को याद करो, बाप भी आत्माओं को कहते हैं, मन मनाभव, तुम आत्माओं को हमारी पास ही आना है, बेरी अविमानी होना है, अच्छी फिरते, उठते, बैठते, मुझे याद करो, जो अशान्ती फैलाते हैं, वह अपना पद भरस्ट करते हैं, इसमें तो बहुत-बहुत मीठा बनना है, गीत भी है न, कितना मीठा, कितना प्यारा, शिव भोला भगवान, तुम भी उनके बच्चे भोले हो, फर्स्ट क्लास रास्ता बताते हो, कि बाप को याद करो, तो स्वर्ग के मालिक बनोगे, और कोई ऐसा सौदा दे ना सके, तो बाप को बहुत याद करना चाहिए, जिनसे इतना सुख मिलता है, उनको ही याद करते हैं, और पतित पावन आओ, आत्मा ही पतित बनी हैं, उनके साथ शरीर भी पतित बना हैं, आत्मा और शरीर दोनों पतित बने हैं, वह लोग तो कह देते, आत्मा निर्लेप है, पतित बन नहीं सकती, परन तो नहीं, एक परम पिता परमात्मा में ही, कभी खाद नहीं पड़ती, बाकी तो सब में खाद पड़नी ही है, हर एक को सतो, रजो, तमों में आना ही है यह सब पॉइंट धारन कर बहुत मीठा बनना चाहिए ऐसे नहीं कि कोई से दुश्मनी कोई से दोस्ती दे अभिमान में आकर यहां ही बैड कोई से सर्विस लेना बिलकुल रॉंग है अच्छा मीठे मीठे सिकेलधे बच्चों प्रती मात्विका बाप दादा का यात्यार और गुड मोनी रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते धारना के लिए मुक्य सार पहला ज्यान का सिमरन कर त्रिकाल दर्शी बनना और बनाना है अंधों की लाठी बन उन्हें अज्यान नींद से सुजाग करना है दूसरा 21 जनमों के लिए अपना सब कुछ इन्शोर करना है साथ साथ ज्यान की शंक ध्वनी करनी है वर्दान अपनी जिम्मेवारियों के सब बोज बाप को दे सदा निश्चिंत रहने वाले सफलता संपन सेवा थारी भव जो बच्चे जितना स्वयम हलके रहते हैं उतना सेवा और स्वयम सदा उपर चड़ते रहते अर्ठार्त उनती को पाते रहते इसलिए सब जिम्मेवारियों के बोज बाप को दे कर स्वयम निश्फुरने रहो किसी भी प्रकार के मैपन का बोज ना हो सिर्फ याद के नशे में रहो बाप के साथ कंबाइंड रहो तो जहां बाप है वहां सीवा तो सुधह हुई पड़ी है करावन हार करा रहा है तो हलके भी रहेंगे और सफलता संपन भी बन जाएंगे स्लोगन बेहद ड्रामा के हर द्रश्य को निश्चित जानकर सदा निश्चिंद रहो ओम शांती